करें चलिए जीुद इवनिंगं इंट्रस्ट उन ड्रोइंग कर टोपिक हमने स्टार्ट किया था पिछले पार्ट में जल्दी से ऊसकी एक कुईख रिवीजन ले रहे हैं पहले क्या होता था इंट्रस्ट उन ड्रोइंग ड्रोइंग की amount के ऊपर लगने वाला एक interest rate है drawing कौन करता है partner तो बदले में interest कौन पे करेगा partner तो यह interest on drawing जह है वो partner के लिए खर्चा हो जाता है क्यों क्योंकि वह business को पे करते हैं और business को यह interest on drawing मिलता है इसलिए business के लिए क्या हो जाती है income हो सबसे पहले मैं यह देखना चाहता हूं जर्नल एंट्री क्या बनेगी जर्नल एंट्री देखो पार्टनर के लिए एक खर्चा है क्योंकि पार्टनर ने बिजनस से पैसा उधार लिया तो बदले में इंट्रेस्ट देंगे ठीक है एक बर फिर से पार्टनर ने बिजनस में से पैसा निकाला मतलब एक तरह से कह सकते हो बिजनस ने पैसा उधार दिया पार्टनर को तो पार्टनर बदले में इंट्रेस्ट देगा तो इंट्रेस्ट पार्टनर के ध्रों नहीं होंगी वो Capital पार्ट्नर बर्बर बिजनस को बोलेगा मेरी कैपिटल में यह तो पैसा एड कर दे या मैनस कर देन अब इंट्रस्ट जब लग रहे है तो पार्ट्नर्स की कैपिटल कंभी एथा तो यह पार्ट्नरने को कॉइब घर क्या श्रकट है तो वह आईटम होती है वो पीएंडल एप्रोप्रेशन का पार्ट होती है ठीक है जी आप लोग सुनलो नए वाले स्टुडेंट्स दो आइटम्स होती है एक होती है trading and profit and loss account उसके बाद profit and loss appropriation account पिनल appropriation account कब आता है सिरफ partnership के case में क्यों क्यों क्योंकि नए partner आगे तो partner से related कोई भी transaction होगी पिनल appropriation में outsider से related बाख की कोई भी transaction आएंगी तो पिनल account में अब देखो इसकी journal entry क्या बन दिया है partners capital account debit to interest on drawing फिर उस interest on drawing को कहां पर भेज देना है P&L appropriation में तो interest on drawing account debit to P&L appropriation account तो यह देखो P&L appropriation account यहां पर बना हुए पिनल appropriation account यहां पर हमने बनाया है तो business के लिए यह जो है फिर इसके बाद हमने देखा था interest on drawing निकालते कैसे हैं इसका shortcut formula होता था कक्षा 5 वी और 6 वी में पढ़ा था पी इंटू आर इंटू टी principle इंटू rate of interest इंटू time ठीक है पी मतलब principle principle मतलब कितनी आपने drawing किया तो drawing को rate से multiply कर दो कितना percent rate है और कितने months है इसको निकालने के कितने methods होते थे दो method तो दो methods के name देखो क्या है सबसे पहला simple method simple method में interest on drawing निकालने का formula drawings into rate into time यानि कि इसको short form में क्या बोलते थे पी इंटू आर इंटू टी तो principle अमाउंट्स हमलों 20,000 है इंटू 9 by 100 इंटू 4 months तो यह आज़ेगा 600 रुपे कि दूसरा method का नाम क्या हो था था product method इसमें principle को कैसे लिखते थे total product तोटल प्रोड़क्ट यानि कि drawings को नंबरों month से multiply पहले ही कर दो तो वह आज़ा था total product into rate by 9% into 1 by 12 यहां पर 1 by 12 क्यों कर रहे हैं क्योंकि month से पहले ही multiply हम कर चुके थे इसलिए सरफ एक से multiply कर देना है बाकी 12 से divide कर देना है यह पिछली class की revision थी जो नई बच्चे हैं हो सकता है उनको समझ में ना आया हो कि जल्दी हो गया हो उसका रीजन यह है कि आज का टोपिक नहीं था यह पिछली class का टोपिक था वो मैं बाकियों को समझा दूँगा ठीक है जो पिछली class में absent थे नहीं तो यह class record हो रखी है already सारी recorded classes आपके mobile app में पहुंच जाया करेंगी तो जिस student के point of view से बहुत important है जिसमें formula लगता है पीरेड निकालने के लिए जैसे में हर question में दिया होता था था ना 6 बेटे 12 चार बेटे 12 यह अगर question में नहीं दिया होता था तो हम क्या ले ले लेते थे ठीक है पी इंटू आर इंटू टी टी में कि कौन सी ड्रोइंग की है अब एक topic मेरे पास है कि अगर कोई एक partner है जो monthly drawing करता है हर महीने की एक तरीक को business में से पैसा निकालता है घर के लिए क्योंकि देखो business एक separate लेने कोई matter नहीं करता हम जितना भी कर रहे हैं यहां पर हम business की बाते कर रहे हैं कभी भी घर की नहीं लेकिन देखो आगे कंपना है जो है वह तो common है उसने दुकान पे भी जाने है उसने शाम को घर पर भी जाने है कई वर मालिक का बच्चा पापा-पापा चीजी ले दो पापा क्या करते हैं भाई यहाँ घर के पैसे नहीं है दुकान के सो चुता है और गळ्ले में से पैसे निकालता है vontade यह ले जी चिप्स खा लिए औंट चुछ कई पाद हर गमेंदे का डृइंग तो उस महीने की एक तारीक को दस हजार पे दुकान से निकालता है मतलब टोटल एक साल मेंगेव कितनी ड्रोइंच कियों गी कितनी भार ठाट टिंप लाग 10,000 नहीं जार 1,000,020,000 पे त्रीक है ना पहली ड्रो इसने कब की हो महिननों के स्टील निया है? टोटल 12 महिनों की ठीक है? दूसरी चीजी पहली जो ट्रोइं की है क्या डेट बताई थी आप लोग ने मुझे फस्ट एपरेल तो मतलब वह वला पैसा से एक तरह से बिजनस ने पार्टनर को उधार दिया है, जिसको आपर ड्रोइंग बोल देते हैं, समझने के लिए हम क्या बोल देते हैं, उधार दिया, एकाउंट्स में इसको टेक्निक लिए क्या बोलते हैं, ड्रोइंग्स, तो बिजनस ओनर ने वो पैसा यूज किया, किसका, बिजनस का ठीक बोले मैंने बिजनस ओनर ने बिजनस का पैसा यूज किया वापिस दिया ही नहीं तो ये पैसा कितने मन्त के लिए यूज किया पूरे बारा महिनों के लिए पहले ही दिन पैसा निकलवा लिया और अगले साल तक वापिस ही नहीं किया तो business कहेगा ला भाई ला बारा महीने का interest ला दूसरी drawing की date क्या है 1st May 1st May को 2nd मंद शुरू हो गया कितने महीने बीत गया है एक महीना बीत है तो 2nd वाली जो drawing है वो 11 महीनों के लिए उसने पैसा यूज की है तो उसके उपर 11 महीने का interest लगेगा तीसरी drawing की date बताना 1st June 1st June से लेकर 31 मार्च तक 10 महीने हो गई तो 10 महीने के लिए पैसा यूज की है सर ये आप हमें बार बार क्यों समझा रहे हो क्योंकि हमें तो पूरे साल की drawing देखनी है एक-एक महीने की नी पूरे साल में जितनी drawing की है उसको ये वाला P into R into T formula लगेगा जितना इंट्रेस्ट निकलेगा बारां बार इंट्रेस्ट निकलेगा ना तो बारां का टोटल कर ले ना वो पूरे साल का इंट्रेस्ट ओं ड्रोइंग है हमें प्लस टू एकाउंट्स में यह हमें अपने question में पूरे साल का इंट्रस्ट देखना होता है कभी भी मन्थ का नहीं यहां पर तो मन्थ लग लग है तो लग लग निकाल के बारा महीनों से टोटल कर दो बस बंगी बात इसको इसमें पर फॉर्मुला ले सकते हैं एक शोटकट फॉर्मुला होता है लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कोश्च कोशन देना पड़ेगा उसकी हेल्प से कोशन आपको बड़ी जल्दी समझ में आ जाएगा जी को कि को कि ठीक है कि एक कोश्चन लिखो कि सेम वही कोश्चन जो भी मैंने आपको डिक्टेट किया ड्रोइंग कि 10,000 पर मंथ कि ड्रोइंग 10,000 पर मंथ यह आप लोग नोट्स वाली जगा पर मत लिखना अपने कोश्चन में लिख लेना ड्रोइंग 10,000 पर मंथ एड फर्स्ट डेट ओफ एवरी मंथ मुझे नहीं लगता है इस लाइन में आपको कोई दिक्कत हुई होगी यह लाइन समझ में आगी ड्रोइंग कब करते हैं 10,000 हर महीने की पहली तारीक को सर यह क्या का रेलिवेंस है अच्छा जी रेट 10 परसेंट सबसे सोखा ले लेते हैं 12 ले बात तो सही है क्या बात है मनन बहुत बढ़िया कोन से आज भीगे हुए बदाम खाके आई हो कि ऐसे सुखे कोई नहीं खाया चीज समझ में कि 12 बटे 100 करके इंटू 10 बटे 12 कुछ भी करेंगे 12 से 12 कट जाए करेगा या तो 6 बटे 12 ले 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 तो भी कट जाता चलो जी ठीक है बस calculate आई योडी सर आई योडी आई योडी मतलब इंट्रेस्टेंट रिंग्स अपने हमको समझ क्या रख है हमें कैसे इतना नहीं बता चलेगा अग्जी आपने बहुत बड़ा तीर महाराज चलो जी अब इसका आपने फोल्डर बनाना है फोल्डर नी क्या बोलते हैं कोलम इस ज्यान रखना योडी बोल रहा हूं गुलुकॉन डी नहीं बोल रहा है अच्ट आधा पानी पिलाते नहीं तो गुलुकॉन डी पिलाया करो कुछ औरेंश वाला कुछ वाइट वाला हाना कितना पैसा सर कहां पर लेकर जाओगे समन्नी आता हमें डेट पहली ड्रोइंग की की डेट बताओ जी इस पूरे कोश्चन में ड्रोइंग 10,000 पर मंथ अच्छा पूरे साल की ड्रोइंग कितनी की होगी बंदे ने एक लाख 20,000 अच्छा पहले ड्रोइंग की डेट मैं बता देता हूँ पहले गा कि सारे बाराओं का यह निकाल लिए नहीं नहीं पहले यह करना है एक चार यहां पर डेट कुछ नहीं है तो हमें एक चार 2022 मान लेते हैं एक चार 2022 दस जार के ड्रोइंग की है अगर मैंने एक एपरेल को ड्रोइंग कर लिया तो एक चार 2022 को होगी ना कितने महिने के लिए पहले पैसा उधार रहे है अगर एक चार को कर रहे है तो बारा महिने के लिए देखो साल कौन से चल रहा है 2022 पहली ड्रोइंग की है एक चार बाइस को बिजनस एक सेपरेट परसन है अब वो ओनर से पैसा मांगेगा जी क्याता है तू बिम्रा पैसा उधार लेके चला गया अब इंट्रेस्ट दो कितने मिने का इंट्रेस्ट लगेगा एप्रेल मई जून जुलाई अगोट सप्टेमबर अक्टूबर नॉवंबर दिसंबर जनुरी फरवरी मार्च बारा महीने का तो इसमें इंट्रेस्ट कैसे निकलेगा दस अजार इंटू 12 बाइंडर इंटू 12 बाइंडर इंटू 12 बाइं 12 यह कितना आता है जी सोल्व करना हाँ दस अजार का 12 बारा मंत के लिए अच्छा जी दूसरे नंबर मेरे को बताना दूसरी ड्रोइंग कब की होगी एक पांच 2022 को कितनी सर वही दस अजार पे यह कितने महीने लगेंगे ग्यारा महीने सर यह ग्यारा महीने कैसे आये हैं फर्स्ट में को है तो आप यह सोचलो आपने पैसा यूज कर रहा है तो कितने महीने यूज किया उसने 11 बंस ना तो इंटू 11 से पी इंटू आर इंटू टी ती मलब 11 बटे 12 1100 आ रहे हैं 1100 अच्छा जी तीसरी ड्रोइंग कब की होगी एक छे दोजर बाइस दस सजार एक छे के बाद कितने महीने बचे जाएंगे डिंपल एक छे के बाद जून जुलाई अगर्स सप्टेमबर एक्टोबर नमबर दिसंबर जैन फैम मार्च दस महीने तो इसको कैस सो इंटू दस वटे बारां हंजी तीसरा एक हजार एक हजार फॉर्थ ड्रोइंग कब की होगी सोचने एक बार फर्स्ट जुलाई को एक साथ वाइस को कितने मंद्स आएंगे जी यहां पर नाइन मंद्स आ जाएंगे देगे ना नो सो आ रहा है अगले का मेरी बात सुनो सारे ही सोस्वर पर कम करते चले जाना तो यहां और कुछ नहीं होगा सारे सोस्वर पर कम करते चले जाना क्यूंकि दस जार का बारा प्रेसेंट होता है बारा सो तो बारा सो पूरे साल का है तो एक महिने का है कितना हुआ तो जितने मंत है उसको सोर पर से मल्टिप्लाई कर तो तब भी आंसर आजएगा यह शोटकट्स होते हैं यह सिर्फ हमेशा नहीं लग सकता यह शोटकट यह तब लग सकता है जब वह बारा सोटाइब महीने का Stop89 महीने का नो महीने का señorद तो महीने का असफंब दस।'' ऐसे करते चले चले जो चैस सोपांच सोग में तीन सो दो सो वाला देख लो कौन से मिने क्या है सो वाले का एक मार्च दोजर तेइस को एक महीने के लिए देखना टोटल बारा हां बन गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा लिखें तो सोरी तो टोटल इंट्रेस्टन ड्रोइंग कि तरह बन रहे हैं कि 7800 कि यह तो कोश्चन में बारा प्रसेंट ले लिया तब ही आप लोगों ने लास्ट वाले इतने आलस मार के ऐसे से कर लिए मेरे को भी आलसी बना दिया मनने नहीं तो मैं कुछ लेता आठ दस प्रसेंट तो बार बार यह करते रहते मुझे लगता इसी में हो जाते आज का साल की एक लाग बीस हजा यह तो मुझे भी पता था बड़ा सोखा है कितना परसेंट रेट है बारा परसेंट अगर इसको मैं साड़े छे डिवाइडिड बारा कर दूं मैंने ओन देखो मेरे को बारा बार कैलकुलेक्शन ने करनी पड़ी है यहां पर मान रहे हो ऊपर मेर ने कोई formula innovate किया होगा तो math ने formula innovate किया क्याते जब हर मंद्ध्यान से सुन ले न यह वली line new है सबके लिए आप लोगों के लिए भी आप लोगों के लिए भी math ने accounts के साथ मिलके formula innovate किया math में तो बड़े formula होते हैं अकाउंट में limited होते हैं तो एक formula यह है जिससे math की help ली गई एकाउंट्स ने ली कियते हैं अगर drawing की amount सेम है हर महीने और date भी सेम हर महीने तो बारां बार अलग अलग calculation नहीं करनी यहां पे देखो पहले आपने यह calculation की दूसरी यहां पे तीसरी यहां पे चोथी यहां पे बारां अलग अलग बार calculations ना करके एक average period ले ले लो average period का मतलब होता है एक ही वो ले लो देखो P को तो आप assume कर नहीं सकते वो तो question में given है rate भी question में given है तो time को ना हम average assume कर सकते हैं क्या average ले ठीक है तो उस average का इन्होंने एक formula बना लिया तो इन्होंने बोला अगर तो दो condition fulfill होनी चाहिए पहले हर महीने की drawing की amount same होनी चाहिए date same होनी चाहि amount और amount और amount और तो लंबे वाला formula लग सकता है कि shortcut वाला shortcut वाला सर अगर ऐसा हो amount तो same है date लग लग है फिर काम नहीं करेगा फिर काम नहीं करेगा यह shortcut formula तभी काम करेगा जब amount भी same हो drawing की date भी same हो अब इसको solve करना सर यह अपने 6.5 कैसे लिया पीटा यह जादू से यह जो intelligent लोग होते हैं ना मेरे जैसे तो वह ले लेते होते हैं सर हमें भी intelligent बनाओ तू राज खोली जाए रहा मेरे रूख जा कि इसको solve करो जल्दी से करना जी इसको solve कर लिया है किया नहीं है तो इसका आंसर आ रहे 7800 ओए होई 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 उपर भी 7800 miracle miracle जमतकार अब मेरे को बताओ अगर ऐसा question आता है तो alternate नंबर वन करना चाहोगे पेपर में या ओल्टरनेट नंबर टूब पेपर में यह question पता है कितने नंबर आता है पूरे एक नंबर का तो बताओ एक नंबर के लिए पहला ओल्टरनेट चुनना चाहोगे छोटा सा जिसमें बारां बार calculation करनी पड़ती है यह यह बड़े वाला जिसमें एक ही बार calculation करनी पड़ती है कौन सा बड़े वाला नीचे वाला कि उपर वाला चे समैं बहीं शोट्रटव फॉम्ला नीचे वाला फॉम्ला कब लगेगा अगर भूल गए यार आप लोग क्या फैदा अगर ड्रोइंग की अमाउंट और ड्रोइंग की डेट सेम हो तब ही लग सकता है सर ऐसा हो सकता है पहली ड्रोइंग की यो एक तारीक को अगले महीने 15 तारीक को उससे अगले महीने 20 तारीक को तो क्या date सेम हुई के अलग लग हुई तो क्या shortcut formula लगेगा नहीं लगेगा सर हमने shortcut formula के लिए दो हाथ माल लिए date सेम होनी चाहिए amount सेम होनी चाहिए क्या-क्या date और सेम सर अगर हर महिने की 15 तारीक को ही हर महीने की 15 तारीक को विड्रो की तब भी shortcut formula लग जाएगा सर अगर हर महीने की 20 तारीक को 20 नहीं होता यहाँ पे या तो एक तारीक को या 15 तारीक को या 30 तारीक को देखो पी तो यह हो गया प्रिंसिपल यानिके ड्रोइंग के माउंट आर यह हो गया यह दोनों तो कॉश्चन में हमेशा गिवन होंगे तो हमारे लिए फो मूला इस चीज जो आपको सरकल में दिख रहा है टाइम का इसको बोलते हैं average पिरिड या बोलते हैं एक की साल ले लो उसी से Multiple कर देना एक ही जो भी महीन तो एवरेज पिड़ पिरेड का formula क्या होता है जिह जो accounts ने मदद ली थी mathematics की उन्हों ने यहां इस conclusion पहुंचे थे months left अध्र फर्स्ट डिर рук प्लस कि मन्ट्स लेफ्ट कि आफ्टर लास्ट ड्रोइंग कि दो बार आपने उपर मन्थ लिए ना देखो एक यह अपने लिए एक यह उपर दो फिगर्स लिए ना तो डिवाइड किस से करूंगा टू से यह तो आप लोग ने अवरेज निकालते हुए प्लस वन के स्टैट्स में भी सिखा होगा उपर जितने भी प्लस कर रहे हो अगर यहां पर मैं एक और प्लस कर देता तो डिवाइड तीन से कर देता उपर जितनी फीगर्स है उतने से डिवाइड करने अब मेरे को पहली ड्रोइंग हमने जब की थी फरस्ट एप्रल को तो उसके बाद बारा मीने नियाद भुले 12 मैंने लास्ट द्रोइंग कब की थी है एक मार्चक नहीं कि अख्री मंथ कौन से मेरे साल का मार्च और मैं हर मेने की पहली date को विड्रो करता हूँ तो पहली डेट क्या है एक मार्च तो एक मार्च के बाद अभी 30 मार्च तक एक महीन ना तो प्लस कर दूँ गए एक से तो उपर दो फिकर है ना लोगों को समझ में आ गया यहां तक अब जो हमने उपर बड़े वाला फोमला लगाया था पहले हम बारा महीने यूज़ कर रहे थे फिर ग्यारा फिर दस फिर नो फिर आठ फिर साथ फिर छे फिर पांच पूरे बारा कैलकुलेशन में एक भी बार साड़े छे नहीं आया था ना सोचके देखो जब हमने पहला मल्टिप्लाई किया था बारा बटे बारा से किया था अगला मल्टिप्लाई 11 से अगला 10 से तो पूरी बारा कैलकुलेशन में एक भी बार साड़े छे नहीं आया था ले फबग पूरे साल में देखो पहला आपने जो मंत लिया था बारां लिया था आखरी मंत लिया था 1 2 12 कभीलिया था 2 12 कभीलिया 3 212 तो इन सभी की जो आवरेंब में निकाली वो लिए 16, तो 16 कोई Direct period नहीं है 16, 17, जो फोर्मुले से निकाला गया average period है जिसको आप पूरे formula में यूज करके ऐसे जो भी आपके screen पे है पूरे formula में आप यूज करके इंट्रेस्ट और ड्रोइंग निकाल सकते हो पूरे साल की सर इसी question को अगर आप हमें यह ने ड्रोइंग की होती तो formula क्या लगता फॉर्मुला वही का वही लगेगा याद रखना formula यहीं है जो मैंने डिबे में डाल दिया गया जशान के मंन्सलेफ्टाफ्टर अफ्टर दा फ्रस्ट द्रवांग, मन्सलेफट अफ्रे लास्ट द्रॉूइंग तो अगर सोचके दिखो मैं साल के महिने के एंड में अमॉंट भी ड्रो करताूं तो पहली ड्रोइंग मैंने पतर है कब की होगी एक-चार-बाईस है यहाँ पर मेरे यह वाला साल कब खतम होता है पहले तो मुझे यह बताओं मिरे साल कब खतम होता है तो पहला महीना चड़ा एपरल को श्यों में क्या बोला लास्ट डेट पर भाईया जी पैसा निकालते हैं तो पहली ड्रोइंग कब निकाली होगी मैंने जिसको यह समझ में आ गया समलो उसके लिए टोपिक अब खतम हो चुक है कुछ और नहीं गया यह समझ में आ गया पहली ड्रोइंग कब की होगी हंजी आप दोनों को आ गया समझ तीस एपरल को तो यह बिजनस ने कितने महीनों के लिए पैसा उधार दिया मालिक को 11 महीनों के यह एक वह एपरल के एंड में दिये तो पैसा तो यूज यहां से यहां तक करेगा ना आप पैसा यूज यह वाला सोच रहे हो जब तक उधार लिया इनी यह मैं बैंक से पैसा उधार लेके गया 30 अपरल को तो बैंक तो 30 अपरल से इंट्रेस्ट लगाना शुरू करेगा मेरे को यह 30 अपरल से पहले कि समझ में आया हम तो यह देख रहे हैं कि उधार कब दिया उधार दिया 30 अपरल को यूज कब तक कर रहे हो 31 मार्च 2023 तक तो कितने महीने बच गए 11 महीने तो पहला फोमले में क्या लगेगा 11 महीने मंत लेफ्ट आफ्टर दा फर्स्ट के पहले दिन विड्रो करता हूं कि आखरी दिन आखरी ड्रोइंग कब की होगी 31 मार्च 31 मार्च के बाद बताओ कितने महीने बच गए जीरो यह यहां पर जीरो अब आप लोग समझ गए जीरो डिवाइड उपर दो फिगर हैं तो डिवाइड टू से तो क्या मंत निकलाएगा आया समझ में यह कौन सा केस था वैन मंथली ड्रोइंग इस विड्रोन एड़ दा एंड ओफिच मंथ सर लगे हाथ हो हमें विड़ वो भी करवा दो मिड़ ओव दा मन्थ वाला इसमें कुछ नहीं सोचना है हम कुछ सा देज ले रहे हैं 365 या तीस देज तो नहीं ले रहे हैं बस बात खतम अच्छा अगर मैं हर महीने के मिड में क्योंकि देखो हम हमेशा बीच के बंदर होते हैं ना हमें कोई कोई चीज पहले पसंद होती है ना कोई लास्ट में जब आपका वाईवा भी होने लगते हैं यार पहले ना बिठा दे जब आप लोगों का वह एक्जाम भी होना ओ यार पहले बैंच पर बारी ना आए लास्ट पर पीछे से कोई बताने वाला नहीं होता हमें तो मिड में चाहिए सीट तो यह मिड वाला सीट है मिड वाला मतलब है पहला महीना साल का कुन सा होते जी तो अगर हर महीने के मिड में ड्रोइंग करता हूं तो पहली ड्रोइंग की डेट बताओगे 15 अप्रेल कि दोजार कि 15 अप्रेल 2022 15 अप्रेल को मिस्टर पार्टनर जी ने किसने मिस्टर पार्टनर जी ने पैसा उधार लिया 15 अप्रेल को तो 15 अप्रेल से लेके बताओँ साल खतम होने तक कितने महीने बच गए ग्यारा आध्धा मीने अप्रेल का बच गया ग्यारा मीने बाक्ती तो कितना आएगा 18 गारा है तो यहाँ पर फो में लग जाएगा 41 भर आखरी ड्रोइंगं कब की होगी है पंदरह मार्च को क्योंकि मार्च आखरी मीने होता हम आध्य मुन्य में लेते हैं यहां पर 15 मार्च पंद्रा मार्च के बाद कितने दिन बच गए मलब आध्धा मीना बच गया आध्धा मीने को कैसे लिखते हैं पॉइंट 5 ही पतंद ही काहांपे करोगे आप यहांrowe से मटीप्लाई कर दोगे सब्सक्रणाइं करा सी ऩाओं तो मैं तो पूरे साल का ले रहूं तो पहले यहां पर इसको 12 से मृलटीप्लाई करके 1,020,000 बना देना हमने कोश्चिन में उपर 10,000 लिए यहां पर तो दस हजार तो एक मीने की थी इंट्रस्ट रोइंग निकालना पड़ता है पूरे साल का तो पहले इसको मिशा साल से मल्टिप्लाई करके एक लाग बीस हजार पहुंचा देना एक लाग बीस हजार का बारा प्रेसेंट इन्टू सिक्स बाई ट्वेल्फ यह कितना आता है हां जी है ऐसे निकलेगा जी कोश्य है किसको लग रहे हैं जी टोपिक समझ में आ गया कुछ भी नहीं है वैसे देखा जैंटोपिक में सिर्फ एक ही फॉमूला है एक बार फॉमूले को हम बोलेंगे क्या है यह मिडवला कि टॉट्या था फॉमूला बूलेंगे क्या है मन्ध्स लेफ्ट अफ्ट प्लस लैफ्ट लाज्ट डॉइड बंड़ टू यह शोटकट फोमूला क्या का एवरेज पीरिट का तो यह मैंने अभी क्या निकाल यह मैंने निकाल एप यह लगा देंगे पी इन्टू आर इंटू टी मतलब यह वाला है ठीक है जी है शोटकट फॉर्मूला कौन सी कंडिशन में नहीं लगता है जब डेट ओफ ड्रोइंग अमाउंट ओफ ड्रोइंग इकोलो पूरे साल का पिरेड है अब देखो यह समझ में आ गया आप लोगों को हो यह वहला केस कि अब इसके जितने केस हैं मैं अभी साथ साथ करवा रहा हूं खतम हो जाएंगे अभी के अभी पहला केस समझाते हुए टाइम लगता है अगले केस तो सेकिंड्स में हो जाएंगे देखना लेकिन फिर भी थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा आप लोग पानी पूनी पीलो तब तक क्योंकि मेरेको वोशन नहीं मिल रहा ना कि मिल गया हुआ है कि देखो जी टोपिक क्या है कि कैलकुलेशन ओफ एवरेज पिरेड क्या होता है वही जो भी भी हम करके आएं जब एमाउंट और डेट सेम ओ तब शॉट्ट कट फॉम्ला लगेगा शॉट्कट फॉम्ले के लिए मेरेको आवरेज पिरेड तो चाहिए बलब बारा बार कैलकुलेशन ना करके एक ही बार कैलकुलेशन और एक बार फॉम्ला लगा ले उससे काम खतम हो जाते है सोचो क्या है monthly drawing पहला केस क्या है monthly drawing when drawing is made at the beginning of each month beginning हर महिने की एक तरीक को सरी तो हम कर चुके हैं 12 प्लस एक पहले साड़े 6 महिने आये थे अगर beginning है at the end of each month तो क्या answer निकला था 11 प्लस 0 सर 11 कहां से आया था 30th April को drawing की थी तो उसके बाद 11 महिने बच गए आखरी ड्रोइंग की थी 31 मार्च को तो उसके बाद 0 महिना बच गया तो 11 प्लस 0 डिवाइड बै टू साड़े 5 महिने और तीसरा गया है मिड ओव दा मन्त वाला कि मिडल ओव दा मन्त भी अभी अभी हमने पड़ा यह देखो अभी मैं आपको समझा के आये था पहली ड्रोइंग कब है 15 अप्रेल को लास्ट ड्रोइंग कब है 15 मार्च को तो बच क्या गया क्या है आपको पातर समंझ में आते कृटर किया है वह नी जो आप सोच रहे हूं ए प्लाश्म ही उसे कुए मचरतीन में थमodar म्तलब तीन महीने वह गया हुए सब्सक्राइब यह धार हुकरों सब्सक्रार मतलब तीन मीने तो एक साल में कितने कोोठ़ होते होंगे एक साल में चार क्वार्टर पहला क्वार्टर एप्रेल मही जून दूसरा क्वार्टर तीसरा चोथा अब केस नंबर यह फर्स्ट पढ़ो वेंड ड्रोइंग इस मेड़े अड़ दा बिगिनिंग ओफ फीच क्वार्टर चारी बार बंदा ड्रोइंग कर रहा है क्योंकि अब मंतली ड्रोइंग में बंदा कितनी बार विड्रोव कर रहा था बारा बार अब क्वार्टर में एक बार करता है मलब अपरेल मही जून तीन महीनों में एक बार तो साल में टोटल कितनी बार ड्रोइंग करता होगा चार ब 31st March 1st Jan 30th June मज्जा ही बड़ा रहा रहा है बड़े बड़े लगले गांस रहती है नया बंदा आगे पहले दिन चाह गया तीस जून कहां से आगे मेरे भई सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है at the beginning of each quarter फिर भी 30 जून कहां गया ठीक है ना इंदर जीत बहुत बढ़िया पहली ड्रोइंग की डेट बताओ एक बार फिर से पहली ड्रोइंग की फर्स्ट एप्रल तो कितने महीने बच गए बारा महीने आखरी ड्रोइंग कब की होगी आखरी quarter में ना आखरी quarter कहा है जन्वरी फर्वरी मार्च का और हर quarter की beginning में एक जन्वरी को किया हुआ तो एक जन्वरी से 31 मार्च तक तीन महीने बच गए तो बारा प्लस तीन डिवाइड़िड वाए सेवन पॉइंट फाइव मन्त सर पिछले वाले पे तो पार्ट में आया है नहीं था वहां पे तो साड़े छे चे और साड़े पांच आ रहा था तो मैंने कभी आपको बोल ला कि छे आंसर आएगा या साड़े चे या साड़े पांच कुछ भी आ सकते हैं आप लोगों ने देख लेते हैं इसका अंसर साड़े साथ ठीक है अगला ड्रोइंग इस मेड एड़ एड़ एंड ओफीज को आटर पहली ड्रोइंग की डेड़ बताओ अच्छ एप रती हच्छी थाटी जुन बहुत बड़ीया जी 30 जून के बाद कितने महीन दे बंच गे कं आइन मन्त और आख़री ड्रोइंग कौन्सी डेट पे की होगी है क्योकि क्वार्टर के के एंड मेंहारा लास्ट कौार्ट और न एंड में तो 31 मार्च सरीक अत्तिस मार्च को तो मन्त ही 0 बच गयोंगे तो नाइन प्लस जीरो डिवाइड बाइट तो देखते हैं जी सेकंड वाले का अंसर मैच हो रहे हैं यहां पर देखो मैंने ऐसे टाइम लाइन बनाई हुई है फास्ट ड्रोइंग 30 जून को ही होगी और यह 31 मार्च को जो भी अभी आप लोग ने मुझे आंसर दी हैं डिवाइड बै टू करके साड़े चार महीने मिडल वाले में बताओ पहली ड्रोइंग की डेट यह बच्चे कंफ्यूज होते हैं 15 मई 15 मई हर क्वार्टर के मिड में पहला क्वार्टर कौन सा होता है एप अँफ में देते हैं क्या आप्वार्च भी न बच गया वह लुषूज सब्सक्रां हो को कंपेर करने लग जाते हैं हम क्वार के मिड में ड्रोइंग तो कर रहे हैं लेकिन हमने अगेंगी एकत्तिस मार्च तक तो कितने मीने बनेंगे साड़े 10 कि यहां पर मैं लिख देता हूं साइड पर साड़े 10 कि आखरी ड्रोइंग कब की होगी 15 फर्वरी तो मन्त कितने बच गए देड़ तो साड़े 10 प्लस डेड़ 12 12 डिवेड़ बैचे दो बारा डिवेड़ दो छे यहां से एक चीज मैंने और प्रूफ की जब मीडल ओव दा मंत में आ रहा है मंतली वाले में भी छे मीने आये थे ना क्वार्टरली वाले में भी जब भी मीडल होगा ना मीडल मतलब हमेशा आवरेजी रहता है तो उसका आंसर में शेह आने वाल सरे कैसे बात कर रहे हैं साल बारा मीने का नहीं है यह मैं हाइपोथेटिकल एक पोजीशन बना रहा हूं मैंने बिजनस यह जुलाई को शुरू किया बिजनस एक जुलाई को शुरू किया मेरा साल तो 31 मार्च को खतम होगा कितने महीने का पीरड है नाइन मंस का आप मेरी बात समझें मैंने बिजनस दुकान खोली है एक जुलाई को लेकिन मेरे को एकाउंट के हिसाब से अपना साल 31 मार्च को खतम करना होता है ना हर साल तो नो महीने है तो मैंने मेरा टाइम पीरेड क्या है ना की पूरा साल अभी तक मैंने जितने केसी किया मेरा टाइम कितने है नाइन मन्स तो नाइन मन्स के साथ कंपेर करना अब सोचो नाइन मन्स की ड्रोइंग है पहली ड्रोइंग में जाने आपने पहली ड्रोइंग मैंने करी कि समझ लो फॉस्ट एप्रेल से मैं आपको टाइम पिरेड दे रहा हूं फॉस्ट एप्रेल से लेके 31 को ना तो मेरे को बताओ पहली ड्रोइंग और लास्ट द्रोइंग कब होगी अगर बीगिनिंग होगा तो फर्स्ट अप्रेल को कितने मंत बच गए 9 months क्योंकि अब मैं time period 12 महीने का नहीं लेके चल रहा कितने मिनने का लेके चल रहा हूं 9 months का तो पहला किता आजेगा नाइन लास्ट ड्रोइंग की डेड़ बताओ एक दिसंबर एक मिना बच गया तो दस प्लस नो प्लस एक दस डिएड़ बैट तू पांच मिने तो पी को नाइन से मिल्टिप्लाई कर देंगे वह अच्छा 12 भी करेंगे निकालना तो साल का चाते है ना तो बंदे ने 9 महिने में निकाली बताओंगा जब कोश्चन आएंगे आपको वह भी कराओंगा अभी के लिए जिस सी इस पर मैं चाता हूं अभी पहले इस पर ध्यान दो वह आएंगे उसका भी मैं बता दूंग होगा प्रैक्टिकल कोश्चन में हां इंटरस्ट पर एनम हो सकता है ना तो वह भी देख लेंगे पहले जीस चीस में उसको पूरा एब्जोर्ब कर लेते हैं अच्छा 9 मीने का पीरेड है कि अंत में एंड में विड्रो कर रहे हैं तो पहले ड्रोइंग कौन सी की होगी आखरी ड्रोइंग की डेट कौन सी होगी लास्ट ड्रोइंग 31 दिसंबर कितने मंत बच गए जीरो डिवैड़ बाए आंसर फॉर मन्स ऐसे मीड़ वाला पताना फर्स्ट ड्रोइंग कब की होगी 15 अप्रेल 15 अप्रेल एक वाटरली ठोड़ी चल रहा मंत री चल रहा तो फर्स्ट ड्रोइंग की होगी मैंने 15 अप्रेल को 15 अप्रेल के बाद कितने मंत बच गए ओंगे साढ़े आठ लास्ट ट्रोइंग की होगी 15 दिसंबर को कितना मिन्हें आधा मिना कितना आते हैं साड़े चार के साड़े पांच साड़े चार मन्त ठीक है जी सर कुछ और भी बताओ आज का लास्ट फिर चुट्टी हमने नाइन केसी कर लिए है मन्तली ड्रोइंग वाले तो पहला बताओ अब मैं आपको यह बोल रहा हूं अगर मेरा पीरेट शे महिने वाला हुआ पहली ड्रोइंग कब की होगी फर्स्ट अप्रेल को तो उसके बाद कितने मन्त बच गए छे मन्त बच गए लास्ट ड्रोइंग की होगी मैंने कौन सी डेट बनती है वैसे लास्ट ड्रोइंग की डेट एक सेप्टेंबर क्योंकि टोटल खतम होंगे 30 सेप्टेंबर को हम कर रहे हैं फर्स्ट ओव दा एवरी मन्त तो लास्ट ड्रोइंग हमारी कब की होगी फर्स्ट सेप्टेंबर उसके बाद कितने महीने बच गए एक महीना डिवाइड अ neces being a house इन बंक आ जब फाईव प्लस जीरो इस डूब्वाइट डिवीड़ें प्लस लाइट क्लेक होती है मिडल मे की प्लस क्या होता साथे पांच प्लस डेट डेट क्या बनेंगी लाइस ड्रोइंग तॉण त्री मुद्स वन ओफ दा चैलेंजिंग टोपिक है यह प्लस टू का सीरियसली बोल रहा हूं और अब आप लोग देख लो कि अगर आप लोगों को समझ आ गया तो आप समलो कि आपका लेवल बड़ा अच्छा चल रहा है यह वन ओफ दा चैलेंजिंग टोपिक रहता है अभ को